नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Pathfinder पर। दोस्तों, कुछ दिनों पहले australia ने इंडिया के basmati rice के लिए gi tag के डिमांड को रिजेक्ट कर दिया है और अब ऐसे न्यूज आ रहे हैं जिसके मुताबिक ये pakistani lobbying का नतीजा है, जैसा आप यहां पर देख सकते हैं। पर दोस्तों, अगर हम इस केस को एज अ होल देखें एंड स्पेशली यूरोपियन यूनियन ने भी ऐसे ही कुछ basmati rice को रिजेक्ट किया था, तो इस पूरे न्यूज को देखें तो ये pakistani lobbying कम लग रहा है और मोर लग रहा है कि ये शायद एक textbook western trick है जिसका इस्तेमाल यहां पर भी किया गया है, क्योंकि Pakistan फ्रैंकली स्थिति में है नहीं कि कुछ australia को एडिशनल दे सके वो। तो यहाँ पे it's more about a western trick जिसके द्वारा इंडिया को कहीं ना कहीं basmati rice के लिए gi tag से वंचित रखा जा रहा है। तो क्या है ये पूरी न्यूज, आज की क्लास में इसी पर चर्चा करने वाले हैं। आप देख सकते हैं इसको काफी ज्यादा न्यूज में कवर भी किया जा रहा है। पर इससे पहले आगे बढ़े, बहुत जरूरी है आपको कुछ बता दूं, समुद्र मंथन फ्री मॉक टेस्ट है, कल है, तो मेक श्योर इसमें आप रजिस्टर करें। 100 सवाल 120 मिनट में, 80 सवाल 120 मिनट में, प्रॉपर यूपीएससी पैटर्न हम फॉलो कर रहे हैं, यूपीएससी टाइमिंग फॉलो कर रहे हैं। नीचे लिंक मिलेगा, वहां पे जाके रजिस्टर कर लें। 1 लाख के प्राइजेस भी हम प्रोवाइड कर रहे हैं और एक्चुअल यूपीएससी पैटर्न आपको फील करने दे रहे हैं, एक्चुअल सीखने मिल रहा है। इसके सिवा Pathfinder बैच दोस्तों आपके लिए हम लेकर के आए हैं। दोस्तों पहले सिर्फ केवल पहले 1500 एस्पिरेंट्स के लिए हम सात हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपए में दे रहे थे, लेकिन आपके डिमांड पर इसको हमने 30 अप्रैल तक का टाइम कर दिया है। तो 30 अप्रैल तक जो कोई भी Pathfinder बैच में एनरोल कर रहे हैं, सब्सक्राइब कर रहे हैं, वो केवल सात हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपए में 900 से अधिक घंटे लाइव क्लासेस के द्वारा कंप्लीट प्रीलिम्स, मेंस, Interview हर प्रकार से अपनी प्रिपरेशन को पूरी कर सकते हैं। आपको और कुछ नहीं लेना, बस और बस ये Pathfinder बैच में सब्सक्राइब करना है और बहुत ही अफोर्डेबल प्राइसेस हैं। और आपको इतना कहना चाहूंगा, पूरी Pathfinder टीम आपसे जुड़ी रहेगी पढ़ाने के लिए हर स्टेज में। प्रीलिम्स भी कवर है, मेंस भी कवर है, Interview भी कवर है। प्रीलिम्स के बाद मेंस के लिए हम आपको मेंटरशिप भी प्रोवाइड कर रहे हैं, Interview के लिए गाइडेंस प्रोग्राम भी दे रहे हैं, मॉक टेस्ट भी प्रोवाइड कर रहे हैं। पूरी Pathfinder टीम और रोमन सर दोनों होने वाले हैं, तो मेक श्योर इसका फायदा आप उठाएं, जल्दी से जाएं, जाके सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो दोस्तों अगर हम न्यूज में देखें तो australia ने इंडिया को gi tag देने से डिनाई कर दिया है with respect to Indian basmati rice. और जो कारण दिया गया है वो दिया गया है कि देखिए ऐसा नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ इंडिया में इसे उगाया जाता है। australia दोस्तों आपको बता देता हूं डब्ल्यूटीओ के ट्रिप्स का पार्ट है, तो पार्ट अग्रीमेंट का वो भी हिस्सा है, उसने भी अग्री किया है ट्रिप्स के अंतर्गत। तो वो भी क्या है, geographical इंडिकेशंस को प्रोटेक्ट करने के लिए उस वो भी ट्रिप से बंधा हुआ है। तो यहाँ पे GI टैग्स क्या होता है दोस्तों आपको बता देता हूं, ये किसी प्रोडक्ट को दिया जाता है, फिर वो नेचुरल हो या मैन मेड हो, और इसको देने के पीछे कारण होता है कि उसका कुछ यूनिक कैरेक्टरिस्टिक होता है, नेचर होता है, क्वालिटी होती है। इसके सिवा सिर्फ नेचर क्वालिटी कैरेक्टरिस्टिक ही नहीं, वो जो नेचर क्वालिटी कैरेक्टरिस्टिक है वो किसी पर्टिकुलर रीजन को बिलोंग करे, वो एंडेमिक हो, बस और बस उसी रीजन में मिलती हो, पर्टिकुलर रीजन में मिले तो ही उसको हम कहते हैं कि वो उसको gi tag मिलने के लिए वो काबिल होता है। तो australia का जो स्टैंड है विद रिस्पेक्ट टू बासमती आपको बता देता हूं, उनका कहना है कि देखिए आउटसाइड इंडिया भी जो राइस ग्रोअर्स हैं वो भी जो चावल उगा रहे हैं उसकी भी इक्वली वैलिड क्लेम है बासमती क्लेम करने के लिए, क्योंकि उसकी भी सेम क्वालिटी है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे आपको बताना चाहूंगा, जैसा gi tag अगर आप देखें तो सिर्फ और सिर्फ क्वालिटी के बेसिस पे नहीं दिया जाता है, डब्ल्यूटीओ के ट्रिप्स के अंतर्गत ही ये डिसाइड हुआ है, सिर्फ क्वालिटी नहीं रीजन भी इंपॉर्टेंट है। तो सेम क्वालिटी यदि कोई और उगा ले किसी और रीजन में तो उसे बासमती का टैग नहीं मिल सकता है। ये सिर्फ और सिर्फ इंडो गैंजेटिक प्लेन्स के कुछ डिस्ट्रिक्ट्स के ही राइस को मिलता है बासमती का टैग। तो दोस्तों यहाँ पे आपको बताना चाहूंगा, ये कहा जा रहा है जो इंडिया के basmati rice के gi tag को रिजेक्ट किया गया है, इसके पीछे pakistani lobbying जिम्मेदार बताई जा रही है। Pakistan काफी टाइम से चाह रहा है कि इंडिया के साथ कुछ अग्रीमेंट हो जाए और उनका जॉइंट gi tag हो जाए basmati rice पे, यानी इंडिया और Pakistan दोनों का अधिकार मिले basmati rice क्लेम करने का कि ये राइस basmati rice है, किसी भी मार्केट में बासमती टैग लगा के वो बेच सकें। दोस्तों यहाँ पे लेकिन नंबर्स बिल्कुल अलग बयान कुछ करते हैं। तो अगर आप देखें तो 70% of the world's basmati rice India अकेले सप्लाई करती है। इसके सिवा बाकी जरूर Pakistan कर रहा है, पर इंडिया के बाकी का कुछ पार्ट जरूर Pakistan कर रहा है, पर इंडिया के पास सबसे ज्यादा नंबर्स हैं। इसके सिवा इंडिया में ऑलरेडी 34 आइडेंटिफाइड वेराइटीज हैं basmati rice के, जिसमें कुछ इंपॉर्टेंट है देहरादूनी बासमती, पंजाब बासमती, कस्तूरी, माही, सुगंधा, पूसा बासमती जैसे कुछ इंपॉर्टेंट बासमती के वेराइटीज भी इंडिया में उगाए जा रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मैं इसको बार बार कह रहा हूँ, ये textbook western trick है, क्योंकि यूरोपियन यूनियन में भी कुछ ऐसा ही हुआ था। इंडिया ने यूरोपियन यूनियन के पास जाके protected geographical indication status यानी gi tag के लिए अप्लाई किया था फॉर basmati rice, लेकिन वहां पर भी Pakistan पहुंच गया था और उसने कहा कि ऐसे नहीं कर सकते, क्योंकि अगर आप इंडिया के राइस को बासमती टैग दे देंगे तो Pakistan जो राइस बासमती बोल के बेचता है, है ना, उसको बहुत बड़ा ब्लो मिलेगा यूरोपियन यूनियन के मार्केट में और लोग उसके राइस को खरीदना छोड़ देंगे। पर अगर लेकिन आपके राइस के में अगर वो बात है तो लोग खरीदेंगे, इरिस्पेक्टिव ऑफ the fact उसमें बासमती है या नहीं। बासमती इंडिया का कहना है ये इंडिया का प्रोडक्ट है, इंडिया के इंडो गैंजेटिक प्लेन्स में जो उगाया जा रहा है उसी को मिलना चाहिए। तो इंडिया एंड Pakistan अगर आप देखें तो ये दो देश हैं जो कि वर्ल्ड मार्केट में राइस प्रोडक्ट्स बेचते हैं और उसमें बासमती टैग भी लगाते हैं और वो कहते हैं हम राइटफुल ओनर्स हैं बासमती टैग के। इंडिया का जो क्लेम है यूरोपियन यूनियन में चैलेंज हुआ था दिसंबर 2019 में, और वहां पे अगर आप देखें तो ऐसा Pakistan का भी मेन आर्ग्यूमेंट वही था कि basmati rice देखिए जॉइंट प्रोडक्ट है इंडिया की भी Pakistan की भी। तो काफी टाइम से ये टसल चल रहा है इंडिया Pakistan के बीच में, और वेस्टर्न नेशंस को बड़ा आसानी से एक कारण मिल जाता है इंडिया को gi tag नहीं देने का, ना ही Pakistan को मिल रहा है ना ही इंडिया को मिल रहा है, और इस तरीके से GI tag with respect to basmati नहीं हो पा रहा है, किसी भी देश को नहीं मिल रहा है। दोस्तों इसके सिवा आपको बताना चाहूंगा बासमती को लेकर एक डोमेस्टिक टसल भी चल रहा है। मध्य प्रदेश भी GI tag for basmati demand कर रहा है। बासमती अगर आप देखें तो उसी क्वालिटी के जो राइस है 13 डिस्ट्रिक्ट ऑफ एमपी में भी थर्टीन डिस्ट्रिक्ट्स में उगाए जाते हैं जो कि सिमिलर क्वालिटी रखते हैं। लेकिन ट्रिप्स के अनुसार फिजिकल एट्रीब्यूट्स अकेले जिम्मेदार अकेले कारण नहीं है कि किसी को gi tag दे दिया जाए, लेकिन geographical एरिया को बिलोंग करना भी बहुत जरूरी है। तो दोस्तों इसलिए इंडिया एमपी को बार बार basmati rice का टैग नहीं दे रहा, क्योंकि अगर एमपी को दे दिया तो फिर Pakistan और चाइना भी इसको बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी समझेंगे कि देखिए आपने एमपी को भी gi tag दिया है और उस टाइम तो आपने geographical एरिया वाले कारण को तवज्जो नहीं दिया, तो Pakistan और चाइना में क्या बुराई है, इंटरनेशनल मार्केट में सेम क्वालिटी की राइस अगर हम उगा रहे हैं तो वो भी बासमती है। तो इस तरीके से वो बासमती या बासमती लाइक नेम से बहुत सारे प्रोडक्ट्स मार्केट में फ्लड कर देंगे और पचास से अधिक देशों में इंडिया ने ऑलरेडी रुकवाया है बाकी के प्रोडक्ट्स को बासमती का टैग ना मिलने से, तो वो कहीं ना कहीं इंडिया की जो मेहनत रही है वो असफल हो जाएगी। दोस्तों बासमती लाइक नेम से ऑलरेडी अगर आप देखें तो यूएस में भी एक केस चल रहा है। विद रिस्पेक्ट टू यूएस में एक लॉन्ग ग्रेन्ड एरोमेटिक राइस के लिए एक कंपनी ने इंजीनियर किया था, उस प्रकार के राइस बनाया था और उसको उसके लिए पेटेंट भी अप्लाई किया था और इंडिया में ऑलरेडी इंडिया ने ऑलरेडी उसकी उसके अगेंस्ट आवाज भी उठाई थी। दोस्तों आपको बता देता हूं बासमती के लिए आपको यहाँ पे मैं स्टेट्स बता देता हूँ कहाँ कहाँ पे बासमती एपीडा के अनुसार कौन कौन से स्टेट्स है जहाँ पे बासमती का टैग मिलता है राइस को, वो है पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, दिल्ली, उत्तराखंड, वेस्टर्न यूपी और जम्मू कश्मीर के दो डिस्ट्रिक्ट, जहां पे जो राइस उगाई जा रही है उसी को basmati rice का gi tag मिलता है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आज की क्लास पसंद आई होगी। तो समुद्र मंथन फ्री मॉक टेस्ट नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा, पहले लिंक कमेंट में भी आपको लिंक मिल जाएगा, पिन कमेंट में भी, तो जाइए जाके जल्दी से रजिस्टर कर लीजिए। एक लाख के प्राइजेस भी हैं और साथ साथ एक्चुअल एग्जाम भी आप फील कर पाएंगे। कल ही है, मेक श्योर तैयारी शुरू कर दें। इसके सिवा pathfinder बैच है दोस्तों, यहाँ पे आपको बताना चाहूंगा तीस अप्रैल तक, तीस अप्रैल तक हम केवल सात हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में आपको सब्सक्रिप्शन प्रोवाइड कर रहे हैं। नौ सौ से अधिक घंटे लाइव क्लास की, जिसमें प्रीलिम्स, मेंस, Interview तीनों की तैयारी हम करवाने वाले हैं। एंड टू एंड कवरेज है, फोर्टी टेस्ट है प्रीलिम्स के, टेन टेस्ट है मेंस के, आपको और कुछ नहीं चाहिए इसके बाद। तो निश्चिंत होकर सब्सक्रिप्शन लें। और इसके सिवा सत्ताईस अप्रैल को मैं आपसे मिलने आ रहा हूं अनअकैडमी स्टोर अहमदाबाद में, तो मेक श्योर सुबह ग्यारह बजे जरूर आइएगा, आपसे मिलकर मुझे बहुत अच्छा लगेगा।